तो असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हूं तारीप और आप देख रहे हैं अपना ही यूटूब चैनल टिक डैक दोस्तों आज का चुई ये वीडियो है इसमें हम बात करेंगे हुआवे ओनर के ओनर 7X के पाई बीटा जो आ गया है उसके फीचर के बारे में क्या है उसमें नया क्या है उसमें खास उसके बारे में तो दोस्तों वीडियो थोड़ा लंबा होगा आप देख लेना लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्यूंकि ऐसा ऐसा वीडियो मैं लाते रहता है और EMUI से कुछ भी अगर जनकारी चाहिए तो लिंक नीचे वाट्सअप ग्रूप का डिस्क्रिप्शन में है बहुत सारे लोगों ने लिंक को लिंक पे क्लिक करके जोईन किया है तो आप भी उस ग्रूप में आईए और जनकारिया लीजिए तो चली दोस्तों अब वीडिय कर लेते हैं इस टाइम वीजेट के बारे में तो इसको आपको कैसे इनेबल करना है और यह हमारा जो पाई का जो है निव फंक्शन है तो आपको ऐसे स्क्रॉल रूं करना है और उसके बाद यहां पे दिखिए वीडिये तो का यहां पे आपको क्लिक करना है और यहां पे आ तो अच्छा पर यहां के मतलब के सकते हैं तो यह हमारे जो है दूसरा है और यहा तो तीसरा आप्स करने चाहता हूं कि जब से यह पाई बीटा जब आया है इसमें तब से इसका जो है फेश अनलोग थोड़ा फास्ट हो गया है पहले के मतार्बिक पहले थोड़ा スलो काम करता था लेकिन दोस्तों जब यह आया तो इसमें बहुत ही अच्छा काम कर रहा है और पहले से लेकिन इसको और थोड़ा ज्यादा इंप्लिमेंट होना चाहा लेकिन वह उतना हुआ नहीं लेकिन फिर भी पहले से सही है और तिसरा दोस्तों चोठा पच्वा जो भी हो मैं आप बात करने चाहतों यहां पे कैमरा में जाके तो दुखिएगा दोस्तों की कैम इसमें था और यहां पर दोस्तों यहां पर आगर आप जाते हैं पोट्रेट मोड यहां पर फोटो में जाते हैं तो यहां पर एक और ऑप्सन यहां पर दीख सकता है जिसको मैं यहां पर इनेबल अगर करके दिखला हूं तो यहां पर आपको क्या करने के लिए देख सकते ह यहां पर आइडेंटिटी है यहां पर और है यहन पर कैलरीज है यहां पड़ू है और यहां पर आप एक जो है ट्राइटर तो यहां-पे दोस्तों आप plastics यहां पर टेट करना है और इसके दोस्तों यहां पर देख लिए आप मेरे पास यहां पर रिमोट है तो यहां पर आप जैसे उस पर क्लिक करके यहां पर कीजिएगा तो आपको देखी यहां पर वह सी का मतलब यह रिमोट का मतलब आप यहां से इसको भाई भी कर सकते हैं तो दोस्तों यह एक बहुत ही अच् का अगर आप किसी वहान बेक्ति अगर फोटो अगरा कुछ रखेगा तो आपको आपको आइडेंटिफाई करके यह बतला देगा यह कौन है इसके बाद दोस्तों आप लोग को मैं दिखला दूँ यहाँ पर गलेरी में अगर जाते हैं और उसके बाद यहाँ पर मैं यहाँ इसका भी इंटरफेस्टाइश कर दिया गया यहाँ पर देखिए यहाँ पर दाना क्लिए यहां पर क्रता हूं और उसके बाद यहाँ पर मैं इस पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पे मैं इसको देख सो करना में और यहाँ पर इसे ढ़र दीजीईगा तो यहाँ सिधा बलेक हो जा रहा है उसके पाल यहाँ पर आप सब करो करदा एक करके कम श्रीज प्लें ऐसे लिए स्वाफिंग करने का मतलब यहां से देख सकते हैं आपको कोई भी चीज़ का कोई भी मुबाइल अगर आपके मुबाइल में फोटो है तो आप ऐसे दूँगली करके आप इसको तो इसको स्वापिंग कर सकते हैं तो दोस्तों यह एक बहुत ही अच्छा चीज़ कर दिया है और यहां पे अगर हम इसमें सेट लेते हैं दीज़ें दूस्ति ये तीन इंगली से स्क्रीन सोट लेए अगर आप इसको ऐसे कि जिएगा तो ये जो है यहाँ से हट जाएगा अब हम इसमें चलते हैं और उसके आप देखेंगे स्क्रिंट पर है तो आप यहां से ऐसे कर दिजाःगा उसके बाद से और सकते हैं मतलब एक इसको सेटिंग के आप देख सकते हैं तो यहां पर आप देख लिए यह पूरा एक स्क्रीन सोट हो चुका है अब यहां पर दोस्तों यहां पर हम देखते हैं आपको जो है यह आइकन जो है बहुत ही अच्छा लग रहा है पहले के मुताविक यह भी एक चेंजिंग बहुत बड़ा है और रिसे लिटी स्क्रीन भी है अगर आप इसको चाहता है कि आप इसको लॉक कर दे तो आप इसको सिंपली नीचे डाउन करना है और यह लॉक हो जागा यहां से अप इस फिलिटी स्क्रीन को ओन कर सकते हैं और इसके बाद दोस्तों बात करते हैं इसके और एक फीचर का दोस्तों अ इसमें अगर आप power up click करते हैं तो आपको कैसा sound आता है मैं आपको यहाँ पे ले जाकर अभी सुनाता हूँ तो दोस्तों आप लोग की पता नहीं आवाज आया होगा की नहीं आया होगा लेकिन इसका जो sound है lock का lock unlock का भी कुछ भी मतलब उसका sound change कर दिया गया है और यहाँ पे हम अगर बात करते हैं notification बार के बारे में तो यहाँ पे आप देख लिए notification बार कुछ ऐसा आता है अब इसके बाद हम setting में चलते हैं और आपको बतलाते हैं तो यहाँ पे setting में भी बहुत सारा जो मतलब बदलाव किया गया है इसमें जो है main बदलाव यहाँ पे मैं आपको बतला दूँ पहले आप यहाँ पे यह function को देख लिए अगर आप यहाँ पे इसको आप open करते हैं तो यहाँ पे आपको इसको play करना होगा तो यहाँ पे यह सारे चीज़ को एक बार में पढ़कर बतलाएगा अगर आप चाहते हैं कि आपको particularly मतलब जो जो पढ़ना है बिस सिर्फ वो इसी के बारे में बोले तो इस पे आपको click करना है उसके बाद आपको यहाँ पे ऐसे search कर लेना है उसके बाद यह दोस्तों यह इसी के बारे में बोलेगा जहां तक आपने उसको select गिया है तो इसको कैसे enable करना है उसके लिए आपको चलना होगा smart assistant में यहाँ पे दोस्तों मैं पता नहीं यह पहले से option available था कि नहीं लेकिन मेरे को अभी ध्यान में आ है तो मैं इसको अभी बतला रहा हूँ उसके बाद दोस्तों यहाँ पे select to speak का option है इस पे आपको click करके यहाँ पे इसको on करना होगा तो यहाँ पे आप देख लिए मैं यहाँ पे okay कर देता हूँ यहाँ पे यहाँ पे बाग गया है अगर इसको मैं यहाँ पे फिर से on कर दूँगा तो यहाँ पे आ जाएगा उसके बाद दोस्तों इसमें असानी होगा यहाँ कोई भी चीज़ को अगर पढ़ना नहीं चाहते हैं तो इससे असानी से आप सुन सकते हैं प्रेपोन लगाई और सुनिया और मजा लेजिए तो दोस्तों चलता हूं बैक और उसके बाद दोस्तों में यहाँ पे एक और चीज़ के बारे पीचर दोस्तों एट किया गया है वो भी आपको smart assistant पर मिलेगा यहाँ पे high touch है इसको आपको open कर देना है मतलब की on कर देगाना है और इसके बाद visual shopping होगा जो ऐसे कि मैंने आपको लोग को बताया कैसे आप यहाँ पे खुद आप देख सकते हैं तो यहाँ पे आपको future description में ऐसे दिखलाएगा कोई भी image को आ पूरे detail आजाएगा आप वहाँ से उसको shopping कर सकते हैं यह मैंने पहले ही बता दूए है तो दोस्तों यह एक बहुत ही अच्छा आपको जो है दिया जा रहा है जो की पाई में अभी आया है अब इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं एक और option के बारे में तो आपको यहाँ टोटरी में जाना इसके लिए घ्र्टी में जाने के बाद यहां पर आप देख लीजए optimize बैटरी से पहर यहां पर आपको इस पर क्लिक किजेगा यहां पर optimize करके आपका जो बेटर लाइक को है और इंक्लीमेंट कर दिके जाएगा यहां पर देख लीजे हो किजेगा और फोन यूच्च किया उस फोन में आपने क्या किया , कितना तक यह यह को यहां पर बतलाएगा और दोस्तोँ इसमें यही नहीं accessible में आपको एक और चीज आपको आसानी से देखने की मिल सकता है इस्क揇न टाइम मेनेजमेंट आपको इस पर open करना है और यहाँ पर dc my phone या फिर kids mode यहाँ पर done करना है उसके बात दोस्तों यहाँ पर screen time दे रहा है set your daily screen time तो यहाँ पर आप ऐसे ही click करके यहाँ पर आप daily का screen time आप कर सकते हैं उतना दिल में जो आपका screen का जो ही यह बंद हो जाएगा और आप असानी से आप मोबाइल से दूट रहेंगे अगर दोस्तों आप मोबाइल से दूट रहने चाहते हैं तो यह option आपके लिए बहुत ही खास है उसके बाद यहाँ पर app limits का भी दिया गया है तो यहाँ पर आपको से लिमिट करना है और यहाँ पर आपको लगता है कि म्यूजिक आपको जादीर नहीं सुनना है तो आपको म्यूजिक पर क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों एक घंड़ा सुनना है धाई मिर सुनना है कितना मिर सुनना है यहाँ पर आपको टाइम लगा देना होगा उत अगर आपका फोन अगर कोई यूज करेगा तूसका जो आप आप गिये होंगे अप्लिकेसं को तो जो ये उएक बहुत और अगर दोस्तों कि आपको वीडियो फसंद है होगा अगर वीडियो पसंद है होगा ता लाइक कर दिए उसमें पॉंट हूंगा कि इसमें क्या क्या फीचर नहीं और एड किये गया है क्योंकि दोस्तो अभी कल ही अपडेट आया और आज मैं ये वीडियो सूट कर रहा हूँ तो जितना हमको पार लगा जितना मैंने इसके फीचर के बारे में देखा उसमें मैंने सारी आपको बतला दी अगर आपको अगर कोई परसानी अगर लागती है अगर आपको नई फीचर दिखती है तो आप हमको नीचे कमेंट कीजिए या वाट्सअप ग्रूप में आप जोईन कीजिए वहाँ पर हमको बतलाईए कि ये आपने फीचर बोनला या भूल गए है या कुछ भी अगर दोस्तों ग्रूप जोईन कीजिए तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है आप जाको वहाँ से ग्रूप जोईन कर लें तो दोस्तों मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टेकनोलोजी के साथ तब तक के लिए जैहिंद वंदे मातरम टेक क्यार और बाय बाय